Now दोस्तों Now एक बहुत कॉमन वर्ड है। तो दोस्तों आइए देखते हैं हम Now का हिंदी मीनिंग क्या होता है। तो Now का हिंदी मीनिंग होता है वर्तमान समय, यह समय, हाल में, इस समय, फौरन, फलतः, तुरंत, आजकल, अभी या अब। दोस्तों Now के हम कुछ एग्जाम्पल भी देख लेते हैं कि हम उसको इंग्लिश सेंटेंसेस में कैसे कैसे यूज करते हैं। और हमारा पहला एग्जाम्पल है Now go home and get some rest. दोस्तों मान लीजिए आपके ऑफिस में कोई एम्प्लॉय है और वो काफ़ी समय से अच्छा काम कर रहा है और वो थका हुआ है, तो आप कह सकते हो Now go home and get some rest, मतलब अब घर जाओ और थोड़ा आराम कर लो। दोस्तों इस सेंटेंस में Now का मीनिंग हुआ अब। चलिए दोस्तों इसका एक और एग्जांपल देख लेते हैं। Bangalore is now a great city but at that time it was only a little town. मतलब बेंगलोर अब एक महान शहर है लेकिन उस समय यह केवल एक छोटा सा शहर था। तो दोस्तों इस सेंटेंस में भी Now का मीनिंग हुआ अब।
दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल पर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। Thank you.